नमस्कार दोस्तों, जय माता दी। स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube चैनल में। तो तुला राशि वालों 25 दिसंबर 2022 से आपका एक एक सपना सच होने वाला है। जी हाँ दोस्तों, चंद्रमा ने आखिरकार अपना राशि परिवर्तन कर लिया है, जिसके प्रभाव से तुला राशि वाले जातकों के जीवन में काफी बड़ा बदलाव, काफी बड़ा परिवर्तन आने वाला है। ऐसा कह सकते हैं दोस्तों कि रोने के दिन अब समाप्त हो गए, पैसा गिनते गिनते थक जाओगे, क्योंकि गज केसरी योग बन रहा है जो आपका जीवन पूरी पूरी तरीके से बदल कर रख देगा। वीडियो बहुत खास है, पूरी पूरी तरीके से आपके ग्रह गोचर एवं आपके पंचांग पर आधारित है। तो सबसे पहले इस दिन के पंचांग पर अगर नजर डालें तो दोस्तों आपको बता दें 25 दिसंबर 2022 रविवार का यह दिन होने वाला है। पौष मास शुक्ल पक्ष की द्वितीया तिथि रहेगी। उसी के साथ उत्तराषाढ़ा नक्षत्र का इस दिन निर्माण हो रहा है। व्याघात योग बना है। उसी के साथ गज केसरी योग का भी निर्माण हुआ है। सूर्य इस दिन दोस्तों धनु राशि में रहेंगे, परंतु कमाल की बात आपके लिए यह है कि चंद्रमा अपना राशि परिवर्तन कर कर अब धनु राशि से मकर राशि में आ गए हैं। चंद्रमा का यह राशि परिवर्तन दोस्तों आपके जीवन पर कैसा असर डालेगा, आज की इस वीडियो में हम इसी के बारे में चर्चा करने वाले हैं। क्या दुख आएंगे, क्या सुख आएंगे, किन चीजों से सावधानी रखनी होगी, एक एक बात अच्छे से समझा दूंगा। परंतु उससे पहले रविवार का यह दिन रहेगा, तो जितने भी सूर्य देव के सच्चे भक्त यह वीडियो देख रहे हैं, सुन रहे हैं, बिना देर करे इसी पल इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। साथ ही कमेंट बॉक्स में जाकर जो भी भक्त सूर्य देव तक अपनी हाजिरी लगाना चाहता है, पहुंचाना चाहता है, वह कमेंट बॉक्स में लिखे जय सूर्यदेव। जी हाँ दोस्तों, लाइक कर कर जय सूर्यदेव लिखें, आपकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण हो जाएगी। वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों आपको एक बहुत अच्छा उपाय बता देता हूं जो कि आप रविवार के दिन कर सकते हैं। इस उपाय को करने से दोस्तों आपके जीवन में चाहे कितनी ही बड़ी से बड़ी समस्या क्यों ना हो, फिर चाहे वह धन से जुड़ी हो, स्वास्थ्य से जुड़ी हो, परिवार से जुड़ी हो, घर से जुड़ी हो, कैसी भी समस्या होगी, आपका हल मिल जाएगा। दोस्तों, उपाय है रविवार के दिन के लिए। हम सभी जानते हैं कि रविवार का दिन सूर्य देव को समर्पित होता है, यानी कि यह दिन स्वयं सूर्य देव का होता है। ऐसे में दोस्तों, इस दिन आपको क्या करना है, सुबह सुबह जब सूर्यदेव प्रकट होते हैं उस समय आपको उठ जाना है, अच्छे से स्नान करना है, नहाना है। उसके बाद एक लोटा जल लेकर आपको अपने घर की छत पर पहुंच जाना है। जी हाँ दोस्तों, सूर्य देव को जल चढ़ाना है, अर्घ देना है। ऐसा अगर आप पांच रविवार करते हैं तो धन से जुड़ी जितनी भी समस्याएं हैं वह सारी समस्याएं समाप्त हो जाएगी। अगर घर में शांति नहीं रहती है, प्रतिदिन ग्रह कलेश होते रहते हैं, तो दोस्तों आपको यह उपाय प्रतिदिन करना चाहिए। ऐसा करने से रोजाना घर में जो छोटे मोटे लड़ाई झगड़े होते हैं, जो अशांति का वातावरण परिवार में छाया हुआ है, वह धीरे धीरे समाप्त हो जाएगा। परंतु दोस्तों, अगर आपकी समस्या है स्वास्थ्य से जुड़ी, कोई रोग आपके शरीर में है, कोई बीमारी अगर आपको परेशान कर रही है, तो दोस्तों आपको यह उपाय रोज करना है, प्रतिदिन करना है और आपको इस उपाय को कुछ अलग तरीके से करना है। आप जब अपने लोटे से सूर्य देव को जल चढ़ा रहे हैं, अर्घ दे रहे हैं, तो आपके लोटे में आपको धीरे-धीरे जल चढ़ाना है और लोटे से जो जल धारा गिर रही है, जो पानी बाहर गिर रहा है, उस जलधारा में से, उस पानी में से आपको सूर्य देव के दर्शन करने हैं। जी हाँ दोस्तों, अगर आपकी आंखों पर कोई चश्मा लगा हुआ है, कोई नंबर का चश्मा है, तो वह हटा देना है। आपको अपने स्पष्ट नयनों से उस जलधारा में से सूर्य देव का प्रकाश देखना है, उसके दर्शन करने हैं। सुबह सुबह का सूर्य देव का प्रकाश बहुत शक्तिशाली होता है। वह प्रकाश समस्त रोगों को अपने अंदर समा लेने की शक्ति रखता है। तो इस उपाय को अगर आप पाँच हफ्ते, मात्र पाँच रविवार कर लेंगे तो हम गारंटी देते हैं किसी डॉक्टर के पास जाने की आपको आवश्यकता नहीं पड़ेगी। बात सही लगी हो तो लाइक कर कर जय सूर्यदेव जरूर लिख देना। आइए अब आगे बढ़ते हैं और बात कर लेते हैं आपके आज के महाराशि फल के बारे में। दोस्तों आपको बता दें, आज का दिन आपके लिए सामान्य दिन साबित होगा। आपका मन असामाजिक कार्यों की तरफ ज्यादा लगेगा। वहीं आज आप आर्थिक लाभ ढूंढने का प्रयास करेंगे। जी हाँ दोस्तों, काफी लंबे समय से पैसों के मामलों में आपके जीवन में बहुत सारे दुख, बहुत सारे संकट चलते आए हैं। तो आज आप थोड़ा आर्थिक लाभ ढूंढेंगे कि कहीं ना कहीं से कुछ लाभ आपको मिल जाए। हाँ, कुछ कुछ काम ऐसे जरूर होंगे जिन्हें पूरा करने के लिए आपको कड़ी मेहनत करनी पड़ सकती है। ज़्यादा परेशानी आपके कामों में इस दिन आ सकती है। परंतु अब क्या करें दोस्तों, अगर कुछ बड़ा हासिल करना है तो मेहनत तो करनी पड़ेगी। आज आप नए नए कामों की ओर अपना ध्यान थोड़ा ज़्यादा लगाएंगे। जी हाँ, नए नए कामों की ओर आज आप आकर्षित हो सकते हैं। नए नए लोगों से मिलेंगे, उनसे बातचीत करेंगे कि जीवन में कैसे आगे बढ़ा जाए, कैसे नई रूपरेखा तैयार करी जाए। उसी के साथ विद्यार्थियों को बता दें, पढ़ाई लिखाई पर इस दिन आपको ज़्यादा मेहनत करनी चाहिए। फिजूल में इधर उधर समय व्यर्थ मत करिए। यह समय बहुत कीमती है, यह समय आपके लिए बहुत खास है। ऐसा समय अगर चला जाता है तो लौट कर नहीं आता। इसलिए इधर उधर की चीज़ों में समय बिगाड़ने से अच्छा है थोड़ा पढ़ाई लिखाई पर ध्यान दे। समय कीमती है तो उसका लाभ आपको उठाना होगा। साथ ही दोस्तों, इस दिन आपको अपनी वाणी से लोगों का दिल जीतना होगा। देखिए दोस्तों, गुरुदेव कहते हैं इस दुनिया में आपकी वाणी से बड़ा कोई हथियार नहीं। जी हाँ दोस्तों, आपकी वाणी आपका सबसे महत्वपूर्ण हथियार होता है। अगर इस वाणी से आप किसी का दिल जीत लेते हैं तो आपके सारे काम बन जाते हैं, परंतु अगर इस वाणी से ही आप किसी का दिल दुखा देते हैं तो आपके बनते बनते काम भी बिगड़ जाते हैं। इसलिए दोस्तों ध्यान रहे कि इस वाणी से आपको लोगों का दिल जीतना है, इस वाणी से आप किसी के दिल को ठेस ना पहुंचाएं। साथ ही गलत कामों से इस दिन दूरियां बना कर रखें, अन्यथा किसी बुरे चंगुल में आप फंस सकते हैं। अपने कामों के प्रति थोड़ा जागरूक आपको रहना होगा, थोड़ा ध्यान आपको लगाना होगा, इधर उधर की बातों में ना पड़े, अन्यथा दोस्तों दिक्कतें बढ़ सकती है। फिजूल की चीज़ें आपको इन दिनों थोड़ा ज़्यादा परेशान करेगी, फिजूल की बातों पर मन ज़्यादा लगेगा, क्योंकि दोस्तों समय की मांग यही है कि कैसे भी आपका कीमती समय बर्बाद किया जा सके। इसलिए इधर उधर की बातों पर ध्यान ना देते हुए जो महत्वपूर्ण चीज़ें हैं, जो आवश्यक चीज़ें हैं, उनकी अगर आप पूर्ति करोगे तो आपके लिए बेहतर साबित हो सकता है। साथ ही दोस्तों आपको बता दें, नए नए कामों की इस दिन शुरुआत कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, अगर आप बेरोजगार हैं, काफ़ी समय से कोई रोजगार तलाश रहे हैं, तो नए नए कामों की ओर इन दिनों आप ध्यान दे सकते हैं। निश्चित रूप से दोस्तों मन चाहिए सफलता आपको मिलेगी, मन चाहे परिणाम मिलेंगे और आप जो करना चाहते हैं वह बड़ी आसानी से प्राप्त कर सकेंगे। साथ ही दोस्तों पारिवारिक जीवन पर थोड़ा ध्यान देना होगा। छोटे मोटे लड़ाई झगड़े परिवार में बाधाएं पैदा कर सकते हैं, छोटे मोटे लड़ाई झगड़े परिवार में दिक्कतें उत्पन्न कर सकते हैं, इसलिए कुछ बातों पर आपको ध्यान देना होगा ताकि परिवार में ज़्यादा विवाद ना हो। तो दोस्तों, आशा करेंगे वीडियो में बताई गई एक एक बात आपको समझ आई होगी, पसंद आई होगी। यह थी हमारी आज की खास महत्वपूर्ण वीडियो जो कि थी आपके आने वाले दिन को लेकर। वीडियो दोस्तों अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूले। साथ ही दोस्तों कमेंट बॉक्स में जाकर सच्चे मन से सूर्यदेव के समस्त सच्चे भक्त जय सूर्यदेव अवश्य लिखें। उसी के साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि आपको भी ऐसी ही ज्ञानवर्धक वीडियोस मिलती रहे। और दोस्तों कोई प्रश्न अगर आपके मन में हो जो आप पूछना चाहते हो तो आप कमेंट बॉक्स में हमसे पूछ सकते हैं। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।